प्रियंगा चोपड़ा और निक जोनास इस साल की शरुवात में ही घोशड़ा कीती की कपल ने सैरुगसी के जरीए अपने पहले बच्चे का एक साथ स्वागत किया है हाला कि दोनों ने इस बात की कोई भी ऑफिशल अनौसमेंट नहीं कीती की उन्हें बेटा हुआ है या बेटी लेकिन बाद में ये पता चला कि दोनों एक बच्ची के माता-पिता बने हैं और जब से लोगों को पता चला है कि प्रियंका चोपड़ा एक बेटी की माँ बनी है तब इसे उनके फैंस उनकी बेटी का नाम चानने के लिए काफी ज़्यादा एकसाइटेड है लेकिन अब उनके फैंस का ये इंतिजार खतम हो चुता है जी हाँ प्रियंका और नेकी बेटी का नाम का सस्पेंस उध गया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रियंका ने काफी सोजविचार के बाद अपनी बेटी का नाम सोच लिया है रिपोर्ट्स के मुताब एक प्रियंगा और नेकी बेटी का नाम माल्ती मैरी चोप्रा जुनास है रिपोर्ट्स में प्रियंगा की बेटी का बर्स सेटिफिकेट मिलने का दावा किया गया है इस certificate के मुदाबिक प्रियंगा की बेटी मालती का जनब 15 जनवरी को California के San Diego में रात 8 बजी के बाद हुआ था फिलाल अभी तक कपल की तरब से बेटी के नाम को लेकर गोई खुलासा नहीं किया गया है वैसे पिछली एक रिपोर्ट में कहा गया था कि प्रियंगा अपनी बेटी का नाम नेक और अपने कल्चर को दिहान में रखते हुए रखेंगी ये नाम दोनों ही कल्चर को मिक्स होगा क्योंके प्रियंगा और नेक दोनों अपने ही कल्चर से काफी जुड़े हुए है प्रियंका और नेकी बेटी का जो नाम सामने आया है उसमें साफ तोर पर दोनों की कल्चर का रिप्रेजेंट देखने को मिलता है लेकिन प्रियंका जोपड़े की बेटी का नाम में कितने सच्चा ही है अभी इस बात का कोई भी खुलासा नहीं किया गया है वेल आप कितने सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करना ना भूले